hello friends, हमारे YouTube channel Ghar ka Vaid में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप सभी जानते ही हैं कि lockdown का दौर चला हुआ है और इसमें यदि आपको थकान बनी रहती है तो मैं आज आपको कुछ टिप्स बताऊँगी जिससे आप घर बैठे ही अपनी थकान को दूर कर सकते हैं बड़ी आसानी से। दोस्तों, lockdown ने ऊर्जा को डाउन किया है तो आप अपनी दिनचर्या पर ध्यान दें, खासकर महिलाओं में जो है ज़्यादा थकान बनी रहती है या फिर बच्चों में भी इस तरह की ऊर्जा डाउन हुई है तो आप अपनी दिनचर्या पर ध्यान रख के अपनी खोई हुई एनर्जी को वापस पा सकते हैं। दोस्तों, घर की महिलाओं पर lockdown ने काम का नया बोझ लाद दिया है। घरेलू मददगार है नहीं और घर के अन्य सदस्य तो मदद करें तो ठीक, अन्यथा घर की सफाई और फर्श का पोछा तो लगाना ही है। हर दो घंटे बाद बर्तनों के ढेर निपटाने हैं, खाना तो खैर बनाना ही है और इसी बीच खुद भी और दूसरों को भी हाथ धोते रहने की याद दिलाना भी एक काम ही है। ऐसे में थकान होना लाजमी है। दोस्तों, इसका पहला उपाय तो है कि घर के हर सदस्य की अलग-अलग कामों की ड्यूटी बांध दें और दूसरा उपाय है अपने खाने पर ध्यान दें। ढेर सारे काम के चलते शरीर से जरूरी लवण पसीने के रास्ते निकल जाते हैं। चिड़चिड़ाहट के कारण खाने पर विशेष ध्यान नहीं रहता। चलते फिरते खाना तो और भी गलत है जो हम खासकर करते रहते हैं। दोस्तों, जिन आज मैं आपको दिनचर्या से जुड़े कुछ सुझाव बताने जा रही हूँ। दोस्तों, कोरोना संकट के इस दौर में सुबह उठते ही सबसे पहले तो गुनगुना पानी पीने की सलाह सभी को दी ही गई है। तो इसी समय लगभग एक चौथाई कप गुनगुने पानी में थोड़ी सी हल्दी और kali mirch का चुटकी भर पाउडर डालकर पी लीजिए। यह इन्फ्लेमेशन के लिए एक सुरक्षा कवच है। दोस्तों, इसके थोड़ी देर बाद ग्रीन टी पी सकें तो अच्छा होगा, जिसमें ढेर सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। सामान्य चाय पिए तो इसमें kali mirch और अदरक डाल लें। दोस्तों, टिप नंबर थ्री है, नाश्ता अंकुरित दालों का होगा तो शरीर में देर तक ऊर्जा तो बनी ही रहेगी, इसके साथ ही खनिजों विटामिनों की कमी भी नहीं होगी। टिप नंबर फोर है, नाश्ते और दोपहर के भोजन के बीच में एक संतरा या एक गिलास नींबू पानी पी लें तो बेहतर होगा, लेकिन अगर ये उपलब्ध न हो तो इमली के पानी का शरबत बनाकर भी पिया जा सकता है। आप शायद न जानती हो कि इमली गुणों की खान होती है, इसका चटनी के रूप में या दाल में डालकर भी आप उपयोग कर सकती हैं। दोस्तों, दोपहर के भोजन के लिए दाल बनाने से पहले उसे भिगो दें। इसकी सलाह स्वास्थ्य विशेषज्ञों ने दी है, क्योंकि भिगोने से जहां दालों के गुण बढ़ जाते हैं, वहीं इसमें मौजूद उस स्टार्च का रूप बदल जाता है जो शरीर में इंसुलिन बढ़ा सकता है और भीगी दाल जल्दी पकती है। यह तो हम पहले से ही जानते हैं।
दोस्तों, अक्सर थकावट को दूर करने के लिए हम ज़्यादा खाना खा लेते हैं, क्योंकि लगता है कि न खाने की वजह से कमज़ोरी आ गई है, जबकि मसला पोषण की कमी का होता है। एक चौथाई बेसन और तीन चौथाई आटे से बनी दो रोटियाँ दाल के साथ खाएँ, दो या तीन रोटियाँ। शाम को ढोकला, चने की चाट या कुछ हल्के स्नैक्स लें। रात का भोजन एक रोटी के साथ दाल का हो सकता है। दोस्तों, अगर पूरे दिन पर गौर करेंगी तो पाएँगी कि प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा है और कार्बोहाइड्रेट कम। चने, अंकुरित दालें, ग्रीन टी, नींबू पानी है और है गर्म पानी। इस नियम से आप थकान को भगाने में ज़रूर कामयाब होंगी। दोस्तों, ये थी मेरी आपसे एक छोटी सी सलाह और जानकारी। अगर आपको ये अच्छी लगी हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसी तरह की अन्य जानकारी जानने के लिए मेरे चैनल Ghar ka Vaid को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। Thank you for watching my video.